हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और डी फार्मा का एंट्रेंस एग्ज़ाम कल हुआ है और कल शाम को ये पेपर हुआ है और इसका आंसर की लेके आ चुके हैं। जी हाँ, यहाँ पे हम बायोलॉजी के सारे क्वेश्चंस का सोल्यूशन लेके आ चुके हैं, ग्रुप ई वन के लिए है। तो उन सभी छात्रों तक, दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाए ताकि वो अपने आंसर को मैच करा सकें और ये हंड्रेड परसेंट सही आंसर है, करेक्ट आंसर है। तो वीडियो को लास्ट तक देखें और पूरी जानकारी आप ले सकें और सारे क्वेश्चंस आप मिला के जान सकते हैं कि आपके कितने नंबर बनने वाले हैं। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं। डी फार्मेसी यानी ग्रुप ई वन के लिए ये आंसर की है और ये जीव विज्ञान का है सेकंड पार्ट। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला जो क्वेश्चन था, चलिए यहाँ पे हम दिखा दे रहे हैं आपको। जो पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला सबसे पहला क्वेश्चन है, कुछ संवहन पुलों को खुले प्रकार का कहा जाता है क्योंकि ये, तो इन्हें खुले प्रकार का क्यों कहते हैं? क्योंकि ये परिरंभ द्वारा घिरे होते हैं किंतु अंतः त्वचा का द्वारा नहीं, इसीलिए इन्हें खुले प्रकार का कहा जाता है। तो बी वाला आंसर सही है। इसके बाद बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा एक संश्लेषित ऑक्सिन है? तो संश्लेषित ऑक्सिन है दोस्तों वो है आई ए ए, संश्लेषित ऑक्सिन है, आई ए ए संश्लेषित ऑक्सिन है। इसके बाद बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किसके स्राव में फ्रक्टोज, कैल्शियम तथा कुछ एंजाइम्स प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है दोस्तों नर के सहायक ग्रंथियों में। पहला आंसर सही है, नर के सहायक ग्रंथियों में। इसके बाद अगला क्वेश्चन, शकरकंद का समजात होता है। शकरकंद का समजात जो है टर्निप यानी सलजम होता है, डी वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद भोजन में निम्नलिखित घटक युग्मों में से कौन सा मनुष्य के आमाशय में पूर्ण रूप से अपचित अवस्था में पहुंचता है? तो सही है मंड तथा ग्लूकोज, सॉरी सेलुलोज। इसके बाद बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। वयस्कों में थायरॉक्सिन की कमी से हो, कमी के कारण होने वाली शारीरिक अवस्था अस्वस्थता जिसके द्वारा लक्षण, तो यहाँ पे ये लक्षण अगर दिखाई दे तो आपको कौन सी बीमारी हो सकती है थायरॉक्सिन की कमी से? अगर निम्न उपापचयी दर है, शारीरिक भार में वृद्धि और ऊतकों में जल का एकत्रीकरण, हाइपर हाइपोथायरायडिज्म पहला जो यहाँ पे डिजीज है, दूसरा डिजीज जड़वामनता, सामान्य घेघा और मिक्सडीमा से। तो यहाँ पे सही आंसर है मिक्सी मिक्सोडीमा, ये वाला आंसर सही है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं। कोशिका सिद्धांत प्रस्तावित किया गया था। कोशिका सिद्धांत जो है स्लीडन और स्वान ने प्रस्तावित किया था, सी वाला ऑप्शन सही है। मनुष्य शरीर यानी मानव शरीर में कुछ खास सहजीवी सूक्ष्मजीवी कहाँ सामान्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तो ये सीकम में पाए जाते हैं, सीकम में पाए जाते हैं, सी वाला ऑप्शन सही है। आवृत बीजी बीजियों में क्रियात्मक गुरु बीजाणु निम्नलिखित में से किसके रूप में विकसित होती है? तो ये बीजांड के रूप में। इसके बाद अक्षीय बीजांड न्यास का उदाहरण है, तो ये अक्षीय नींबू लेमन, ये वाला ऑप्शन सही है इसका भी। निम्नलिखित में से कौन सा सीड हैबिट विकास के संदर्भ में महत्वपूर्ण माना जाता है? तो सेकंड वाला विषम बीजाणुकता, बी वाला ऑप्शन सही है। इसके बाद जंतु में सर्वाधिक प्रचुर प्रोटीन पाया जाता है, तो कोलेजन में, ए वाला ऑप्शन सही है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, मानव स्त्री में ब्लास्टोसिस्ट होता है, तो ब्लास्टोसिस्ट जो होता है वो ट्रोफोब्लास्ट कोशिकाओं द्वारा एंडोमेट्रियम में रोपित हो जाती है, ये वाला आंसर सही है, यानी डी वाला। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जीन क्लोनिंग का प्रयोग किया जाता है? तो जीन क्लोनिंग के लिए ये प्लाज्मिड का प्रयोग किया जाता है, जो कि डीएनए का छोटा पार्टिकल होता है। भारत में निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक आनुवांशिक विविधता पाई जाती है? तो सर्वाधिक आनुवांशिक विविधता जो है मैंगो में पाई जाती है, आम में। अगले क्वेश्चन की तरफ हम रुख करते हैं। जैव एथेनॉल में के उत्पादन में आप निम्नलिखित में से किस प्रकार पादप की जाति को जो है चयन करेंगे, किस? तो जिया मेज, जी हाँ जिया मेज, ये डी वाला ऑप्शन सही है। रुधिर वाहिकाओं को स्तरित करने वाली कोशिकाएं संबंधित होती हैं, तो ये सल्की उपकला से संबंधित होती है, बी वाला ऑप्शन सही है। निम्नलिखित में से एक संवहनी क्रिप्टोगैम है, तो संवहनी क्रिप्टोगैम इक्विसेटम है, बी वाला ऑप्शन सही है। युग्मक निर्माण के दौरान एंजाइम रिकॉम्बिनेश निम्नलिखित समय में भाग लेता है, तो इसका सही है पूर्व अवस्था फर्स्ट में। एक सामान्य स्वस्थ वयस्क मनुष्य के प्रति सौ एम एल रुधिर में हीमोग्लोबिन की मात्रा ये बारह सौ। इसके बाद माइक्रोस्पोरम नामक रोगाणु जो मनुष्य में दाद रिंगवार्म रोग उत्पन्न करता है हेतु उत्तरदायी है जिस जगत से है, तो ये राइजोपस एक कवक है, जी हाँ कवक से होता है दाद वगैरह वगैरह। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में 24 घंटे अर्थात दैनिक लय जैसे सोने जागने का चक्र नियंत्रित करने वाला हार्मोन मेलाटोनिन है, मेलाटोनिन। रुधिर की तुलना में लिम्फ होता है अधिक डब्ल्यूबीसी युक्त और आरबीसी रहित। पीलिया एक विकार है पाचन तंत्र द्वारा, सी वाला ऑप्शन सही है। टी फोर यहाँ पे टी लिम्फोसाइट्स में टी अक्षर प्रदर्शित करता है थाइमस को, बी वाला ऑप्शन सही है। मध्य पटलिका मुख्य रूप से निर्मित होती है कैल्शियम पेक्टेट की, जी हाँ कैल्शियम और मैग्नीशियम पेक्टिस, तो कैल्शियम पेक्टेट की। मनुष्यों में श्वसन संबंधित निम्नलिखित में से सत्य है, तो सत्य जो है यहाँ पे ये सी वाला ऑप्शन, सिगरेट पीने से श्वसनी शोथ उत्पन्न हो सकता है।
कुछ जीवों में एडी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उच्च पादपों में खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण होता है तो ये चालनी तत्वों द्वारा, यानी चालनी जो सीप ट्यूब एलिमेंट्स होते हैं इनके द्वारा होता है। किसी अगला क्वेश्चन है, अंतःक्षिप्त पदार्थ औषधि बिना कोई संकट उत्पन्न किए तीव्रतम वितरण निम्नलिखित में से किसके अंतःक्षेपण द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? ये दोस्तों थोड़ा सा क्वेश्चन संशय है, हालांकि इसका आंसर जो ये होगा ये इसमें, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूजन अभी क्लियर नहीं। इसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस जीव में यूरिक अम्ल नाइट्रोजन युक्त पद, उत्सर्जी पदार्थ है? यहाँ पे यूरिक, यूरिक एसिड, काकरोच, जी हाँ, कीट वगैरह में यूरिक एसिड होता है। किसी रेडियो एक्टिव अणु के साथ संलग्न किया गया न्यूक्लिक अम्ल एकल सूत्र कहलाता है, प्रोब कहलाता है। निम्नलिखित में से किस का प्रयोग प्लेग के प्रति टीके का निर्माण में नहीं किया जाता है? तो इसका ऑप-, सही ऑप्शन है सी वाला, इसका प्रयोग हम नहीं करते हैं। ऊष्मा द्वारा मृत उग्र जीवाणुओं का निलंबन। ये जड़ का विकास प्रेरित करता है ऑक्सिन हार्मोन, जी हाँ ऑक्सिन। पोषण में सर्वाधिक विविधता पाई जाती है एनिमेलिया में, जी हाँ जगत में। इसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी कमी से मनुष्य में अल्जाइमर रोग होता है? तो अल्जाइमर रोग एसिटल कोलिन की कमी से होता है। हरे पौधों में मैंगनीज सर्वोपयुक्त पदार्थ है, यह जल का प्रकाश अपघटन करता है फोटोसिंथेसिस में। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो पहला वाला ऑप्शन सही है, पेनिसिलियम कॉन्डिया। इसके बाद बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक जंतु परितंत्र में एक समय में एक से अधिक पोषी स्तरों में रखा जा सकता है? ये है गौरैया, बी वाला ऑप्शन सही है। लॉजिस्टिक जनसंख्या वृद्धि निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण है? ये बी वाला समीकरण सही है, D N upon D T R N K minus N upon K. अगले क्वेश्चन की तरफ, होमोसेपियंस विकास के दौर में सर्वाधिक मुख्य परिवर्तन होता हुआ जो वो मन, मस्तिष्क के आकार में विलक्षण वृद्धि। एस्कैरिस की विशेषता है ना तो इसमें वास्तविक सिलोम होता है और ना ही विकास यहाँ पे विखंड अवस्था का पाया जाना। सी वाला ऑप्शन सही है। डीएनए अनुपस्थित होता है, हेयर रूट में डीएनए अनुपस्थित होता है बालों की जड़ों में। पिस्टिया में कायिक प्रवर्धन होता है ऑफसेट यानी भूस्तरिका द्वारा। निम्नलिखित में से किसके द्वारा, किस तकनीक के द्वारा कैंसर का पता लगाने में सर्वाधिक सुरक्षित है? तो ये है हिस्टोपैथोलॉजिकल अध्ययन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, अंतः कवक मूल उदाहरण है, तो ये ग्लोमो, यहाँ पे ग्लोमस, डी वाला ऑप्शन सही है। राइबोसोमल आरएनए का सक्रिय रूप संश्लेषण होता है केंद्रिका में। और इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं। निम्नलिखित में से वह कौन सा एक लक्षण है जो मानव वयस्कों व मेढकों दोनों में समान रूप से पाया जाता है? यूरिया उत्सर्जी उत्सर्गी विधि का उत्सर्जन। और डीएनए अर्ध संरक्षी सर्वप्रथम प्रस्तुत किया था तो ये एस्चेरिचिया कोलाई में। और इसके बाद लास्ट क्वेश्चन जो था, गैमेट इंट्राफैलोपियन ट्रांसफर तकनीक का सुझाव महिलाओं को दिया जाता है जो गर्भाशय के भीतर गर्भ धारण नहीं कर पाती हैं उनके लिए। तो इस तरीके से ये डी फार्मा का आंसर की था ग्रुप ई के लिए। तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल गए होंगे। बहुत जल्दी केमिस्ट्री और फिजिक्स के भी आंसर मिल जाएंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।